हेलो दोस्तों, shivigardening में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? तो आज मैं बात करूंगी ऐसे परमानेंट plants की जिनको आप डिवाइड करके फ्री के काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं और ये सालों तक garden में बने रहते हैं। बहुत ही अच्छे low maintence और एक परमानेंट प्लांट है ये, तो इनको आप ज़रूर ग्रो करें। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक छोटा सा सरप्राइज़ जिसमें मैंने EBOOK बनाई है जिसको कंप्लीट करने में फोर मंथ्स का टाइम लगा है। इसमें मैंने कुछ थर्टी फाइव प्लस plants की नॉलेज दी है। आप इस बुक से जो है हिस्ट्री जान सकते हैं इनकी कि ये कहाँ से स्टार्ट हुई, कैसे, कौन-कौन सी इसकी वैरायटीज़ होती है और इनकी आप केयर कैसे कर सकते हैं, इनको आप स्टेम कटिंग से कैसे प्रोपोगेट कर सकते हैं, इसकी भी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में बताया हुआ है। अदर लैंग्वेजेस में इनको कैसे बोला जाता है, क्या बोला जाता है, तो सभी की नॉलेज इसमें दी हुई है। अगर आप स्टूडेंट हैं या अभी गार्डनिंग में नए हैं या फिर आपको जो है नए नए plants की नॉलेज लेनी पड़ती है तो आप इस EBOOK से हेल्प ले सकते हैं। होप सो आपको मेरी EBOOK पसंद आए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहां से जाकर बाय कर सकते हैं। अगर आप बाय कर रहे हैं तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि EBOOK आपको कैसी लगी। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो का एंड तक देखें और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। वीडियो का जो सबसे फास्ट प्लांट है ये है सिंगोनियम का प्लांट, जिसे एरोहेड प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी सुंदर इसकी लीव्स होती हैं जो कि आप देख सकते हैं। इसकी दो सिंगों वाली लीव्स होती हैं और बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। आप इसकी कटिंग को पहले पानी में ग्रो करें तो बहुत ही अच्छे से जब इसकी रूट्स आ जाएं फिर आप इसको मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं। ये लगाने का बेस्ट तरीका होता है क्योंकि इससे बहुत जल्दी रूट्स भी आ जाती हैं और जल्दी जो है ये मिट्टी में ग्रो होने लग जाता है। तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा low maintence प्लांट होता है। इंडोर में बहुत ही अच्छे से चलता है छाया वाले स्थान पर। तो इसकी काफ़ी सारी वैरायटीज़ होती है, कोई भी वैरायटी आप इसकी कटिंग से तैयार कर सकते हैं। ये, ये जो है इसकी पिंक शेड वाली वैरायटी, इसमें आप देख सकते हैं कुछ पिंक शेड्स इसकी जो लीव्स में होता है। तो इसकी कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा low maintence प्लांट है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है अमरेलस लिली का प्लांट। ये भी प्लांट डिवाइड होकर ग्रो होता है और ये प्लांट बल्ब से ग्रो हो जाता है। इसके अगर आप एक बल्ब लगाते हैं तो काफ़ी सारे प्लांट ये आपको बनाकर देगा। डिफरेंट बल्ब्स आप इससे पा सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintence प्लांट है। सर्दियों का बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है। इसमें रेड कलर की फ्लावरिंग होती है। तो ये प्लांट भी अगर आप अभी ग्रो करते हैं तो नवंबर दिसंबर तक इसमें फ्लावरिंग आना शुरू हो जाएगी। तो ये प्लांट भी आप अभी ज़रूर ग्रो कर लें। बल्ब से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको कहीं भी बल्ब मिल जाता है तो एक बल्ब से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये भी आपको काफ़ी सारे प्लांट बना कर देता है। डिवाइड करके काफ़ी सारे प्लांट आप इससे बना सकते हैं। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintence प्लांट है और सर्दियों का बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है।
वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है अगेव प्लांट। बहुत ही अच्छा एक परमानेंट हार्डी प्लांट होता है। ये प्लांट भी आप डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। इसके भी नए नए पफ्स निकलते रहते हैं तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है प्लांट। लेकिन इसकी टिप्स का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नुकीली होती है, तो इनको आप हटा दें। और इसके जो है आप छोटा सा प्लांट देख सकते हैं, इस तरीके से इसके छोटे छोटे प्लांट निकलते हैं। तो इस तरीके से आप छोटे छोटे प्लांट निकाल कर काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। ये प्लांट डिवाइड करके ही लगाया हुआ प्लांट है, तो आप भी इस तरीके से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगता है प्लांट। आप इसको जो है थोड़े ऊंचे वाले स्थान पर रखें या थोड़े पशुओं और जो है बच्चों से दूर रखें, क्योंकि इसमें जो है नुकीली इसकी टिप्स होती हैं। तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा परमानेंट और एक लो मेंटेनेंस प्लांट है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है पर्पल हार्ट का प्लांट। बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला ये प्लांट होता है, बिल्कुल पर्पल इसकी लीव्स होती है। ये प्लांट भी डिवाइड करके बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आप इसको भी एक बार लगा देंगे, इसकी छोटी सी टहनी भी लगा देंगे तो ये काफ़ी सारे प्लांट आपको बना कर देगा। और इसके छोटे छोटे पफ्स निकलते हैं तो काफ़ी सारे प्लांट इसके बन जाते हैं। इसको कटिंग से और डिवाइड करके दोनों तरीकों से लगाया जाता है। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintence plant है, परमानेंट प्लांट है। अभी जैसे सर्दियाँ हैं तो कई बार डोरमेंसी में प्लांट चले जाते हैं, तो इसलिए मैंने इसको इंडोर में ही रखा हुआ है, इसलिए इसका जो है कलर डार्क नहीं है, वरना इसका कलर बहुत डार्क होता है। और इसमें छोटी छोटी फ्लावरिंग भी होती है पिंक कलर की। तो ये प्लांट भी जो है बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा low maintenance plant है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है बोट लिली का प्लांट। बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला ये प्लांट होता है। इसकी बैक साइड से लीव्स बिल्कुल पर्पल होती है। बहुत ही अच्छा खूबसूरत और एक परमानेंट प्लांट है। डिवाइड करके बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आप इसका एक बार प्लांट लगा देंगे तो एक काफ़ी सारे प्लांट आपको बना कर देता है। इस प्लांट को भी आप ग्रो कर सकते हैं। बास्केट में भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से चलता है, जो कि आप देख सकते हैं। बैक साइड से इसकी लीव्स बिल्कुल पर्पल है, बहुत ही सुंदर लगता है प्लांट ये। इसकी वेरीगेटेड वैरायटी भी होती है, वो भी आप लगा सकते हैं। डिवाइड करके प्लांट बहुत ही अच्छा चलता है और एक परमानेंट प्लांट है, सालों तक गार्डन में बना रहता है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है मेक्सिकन पेटूनिया का प्लांट। ये भी एक बहुत ही अच्छा खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसकी भी जो है नई नई सीड इस तरीके के इसके सीड पॉड बनते हैं, तो इसके बीज गिरते रहते हैं। तो ये प्लांट भी काफ़ी सारे प्लांट आपको बनाकर देगा, जो कि आप देख सकते हैं नीचे वाली साइड इसमें नई नई प्लांट निकलते हैं। और ये प्लांट भी जो है डिवाइड होता रहता है। काफ़ी सारे प्लांट अगर आपको अगर आप इसको लगाते हैं तो काफ़ी सारे प्लांट आपको बनाकर देता है। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है। इसकी तीन वेराइटीज़ होती हैं, वाइट कलर में, पिंक कलर में और जो आप देख रहे हैं ब्लू कलर में। तो कोई भी वैरायटी आप इसकी ग्रो कर सकते हैं। इवन ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, चाहे तो आप इसको डिवाइड करके ग्रो कर लें या कटिंग से ग्रो कर लें या फिर सीड से ग्रो कर लें। कोई भी अगर आप तरीका अपनाना चाहते हैं तो किसी भी तरीके से आप ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट भी एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, इसको भी इस टाइम पर ज़रूर ग्रो करें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है लेमन ग्रास का प्लांट। ये भी एक बहुत ही अच्छा औषधीय गुण वाला प्लांट होता है। बहुत ही आसानी से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट भी मैंने जो है डिवाइड करके ये ग्रो किया हुआ है।
तो ये प्लांट आप डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं, इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो ये प्लांट भी आप ज़रूर ग्रो करें, ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है। बस इसकी जो पत्तियाँ थोड़ी आप काटते रहें, जैसे जैसे ये प्लांट थोड़ा बड़ा होता है तो इसकी पत्तियाँ नीचे गिरने लग जाती हैं। तो ये जो है आप इसकी पत्तियाँ ज़रूर काट दें, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है, डिवाइड करके लगने वाला प्लांट है और बहुत ही अच्छी इसकी फ्रेगनेंस होती है। तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं, बिल्कुल लेमन की तरह की इसकी जो फ्रेगनेंस होती है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है कोकम का प्लांट। सर्दियों का बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट होता है। ये प्लांट भी जो है आप काफ़ी सारे प्लांट इसे बना सकते हैं, काफ़ी सारे प्लांट आपको बना कर देता है क्योंकि इसमें छोटे छोटे बीज होते हैं तो ये नीचे गिरते रहते हैं तो काफ़ी सारे प्लांट जो है ये बनाकर आपको देता है। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintence plant है, सर्दियों का बेस्ट प्लांट है। इसके आप फ्लावरिंग देख सकते हैं, अभी इसमें फ्लावरिंग आना शुरू हो चुकी है और बहुत ही सुंदर इसकी जो लीव्स होते हैं, बिल्कुल जब रंग बिरंगे इसकी लीव्स होते हैं, इसमें रेड कलर होता है, ग्रीन कलर होता है। तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है, काफ़ी सारे प्लांट ये आपको बना कर देगा। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है snake plant. ये भी एक बहुत ही अच्छा खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट होता है। इस प्लांट को भी आप है जो डिवाइड करके या कटिंग से, लीफ कटिंग से भी इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है, एयर प्यूरीफायर प्लांट है, तो इसको आप इंडोर में लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है प्लांट, बहुत ही जल्दी डिवाइड होता है। अगर आप इसका एक प्लांट लगाते हैं तो ये प्लांट भी जो है आप ग्रो कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है, इंडोर में बहुत ही अच्छे से चलता है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है बास्केट प्लांट। ये भी बास्केट में लगने वाला बेस्ट प्लांट है और फैलने वाला प्लांट है। इसको मैंने जो छोटा सा प्लांट ये लगाया था, इसकी लीव्स आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इसकी लीव्स है जो फैलती हैं। इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ प्लांट है, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। इसे बास्केट प्लांट के नाम से जाना जाता है और बिल्कुल जैसे स्पाइडर प्लांट होता है तो उसी तरह से इसके जो है बेबी रनर्स निकलते हैं, तो उससे आप ग्रो कर सकते हैं इसको। या फिर अगर आपने प्लांट देखा है तो इसको अगर आप ऊपर वाले साइड से कट करेंगे तो इसके नए नए जो है ब्रांचेस निकलना शुरू हो जाती है, तो इसको भी आप है जो कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही low maintenance plant है, ये मैंने आउटडोर में रखा हुआ है और इसमें जो है मैंने अलग से और भी प्लांट लगाए हुए हैं। तो ये प्लांट भी बहुत ही अच्छे से फैलता है और नए नए रनर्स बनाता है, तो इसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। बास्केट में भी प्लांट बहुत ही अच्छे चल जाएगा, तो इसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। बिगनर्स के लिए भी बेस्ट प्लांट है, तो इसकी कटिंग को भी आप ग्रो कर सकते हैं। मैंने कटिंग से ही ग्रो किया हुआ प्लांट है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है एलोवेरा। एलोवेरा को कौन नहीं जानता, बहुत ही ज़्यादा इसके औषधीय गुण होते हैं। इस प्लांट को आप घर में ज़रूर ग्रो करें। इस प्लांट को भी आप डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। इसके भी नए नए पफ्स निकलते रहते हैं, तो ये मल्टीप्लाई करके काफ़ी सारे प्लांट बना लेता है और बहुत ही आसानी से ये इंडोर में ग्रो हो जाता है। अगर आप इसको आउटडोर में रखेंगे तो इसकी ऊपर से टिप्स थोड़ी जो है सूखना शुरू हो जाती है, तो इसलिए इंडोर में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। आप इसको डिवाइड करके ज़रूर ग्रो करें। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो आप कहीं से भी अगर आपको ये प्लांट मिल जाता है, इसके कहीं पर भी अगर आप इसका प्लांट मिलता है तो वहाँ पर इसके जो है छोटे छोटे पफ्स ज़रूर निकलते हैं, तो वहाँ से वो छोटे छोटे पफ्स ले आएँ।
और जो है garden में आप लगा सकते हैं। ये प्लांट भी मैंने जो है डिवाइड करके ही ग्रो किया हुआ है, तो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है ये प्लांट। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट को कौन नहीं जानता, बहुत ही अच्छा ये फैलने वाला प्लांट होता है। बास्केट में आप इसको ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को भी आप चाहे रनर से ग्रो कर ले, डिवाइड करके ग्रो कर ले। ये प्लांट भी डिवाइड होकर काफ़ी सारे प्लांट बना लेते हैं, तो इसको भी आप है जो डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। मल्टीप्लाई से काफ़ी सारे प्लांट इसके बन जाते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है भी प्लांट, आप इसको बास्केट में ग्रो करें और बहुत ही low maintence plant है, इसको आप इंडोर में ही ग्रो करें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है रेन लिली का प्लांट। बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है, इसको भी आप है जो ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट जो है बल्ब से ग्रो होता है, कटिंग से ग्रो नहीं होता और बहुत ही खूबसूरत इसकी फ्लावरिंग होती है। अलग अलग कलर में, पिंक कलर में भी इसकी फ्लावरिंग होती है, वाइट कलर में आप देख सकते हैं। अभी इसकी फ्लावरिंग शुरू हुई है और इसके जो नए नए जो है पफ्स भी निकल रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसकी फ्लावरिंग होती है और बहुत ही खूबसूरत लगता है ये प्लांट। इसको भी आप है जो डिवाइड करके भी ग्रो कर सकते हैं और ये प्लांट जो बल्ब से ग्रो होने वाला है और बहुत ही low maintence plant है। रेनी सीजन में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग ये करता है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है बोस्टन फर्न का प्लांट। बोस्टन फर्न में भी एस्पेरेगस फर्न और दूसरी वैरायटीज़, काफ़ी सारी वैरायटीज़ इसकी भी आती हैं। इसकी भी आप कोई भी वैरायटी आप ग्रो कर सकते हैं और ये प्लांट डिवाइड होकर ग्रो हो जाता है। इसका भी अगर आप एक प्लांट बनाते हैं तो नए नए प्लांट इससे निकलते हैं, तो डिवाइड होकर आप काफ़ी सारे इसके प्लांट बना सकते हैं। ये भी एक low maintence plant है, बास्केट में आप इसको लगा सकते हैं और ब्राइट लाइट में प्लांट बहुत अच्छे से चलते हैं, तो इन plants को भी आप ग्रो कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है और सालों तक ये प्लांट भी garden में बना रहता है। बस आप इसको ज़्यादा पानी ना दें, जब इसकी मिट्टी सूखे तब इसको पानी दें, ओवर वाटरिंग ना करें क्योंकि इससे प्लांट की पत्तियाँ जल जाती हैं। तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं, ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है विंका का प्लांट। विंका प्लांट को कौन नहीं जानता, एक बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट होता है। इससे भी आप काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। अगर आप इसका एक प्लांट बनाते हैं तो ये प्लांट भी आपको काफ़ी सारे प्लांट बना कर देते हैं क्योंकि इसके सीड्स गिरते रहते हैं, तो इसके नए नए plants उगते रहते हैं, तो उनसे आप काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है। सर्दियों में भी इसमें फ्लावरिंग होती है और अलग अलग कलर में इसमें फ्लावरिंग होती है, तो कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है। सर्दी गर्मी दोनों टाइम में इसमें फ्लावरिंग होती है, तो ये प्लांट भी आप ग्रो कर सकते हैं। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है ये है अरेका पाम का प्लांट। अरेका पाम को कौन नहीं जानता, सभी इसको घर में लगाना पसंद करते हैं। बहुत ही अच्छा एक वास्तु प्लांट भी इसे माना जाता है। ये प्लांट भी आप डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा low maintenance plant होता है, इंडोर में बहुत ही अच्छे से चलता है। जब भी आपके एरिया में बारिश आए तो उसको आउटडोर में रख दें जिससे इसकी नई नई लीव्स आ सकें। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant है, इसको भी आप डिवाइड करके काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। एक साल में इसे जो है आप डिवाइड ज़रूर कर लें क्योंकि इसे आप एक दो प्लांट इसे बना सकते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा low maintenance plant होता है, बहुत ही सुंदर इसकी लीव्स होती है।
ओके गाइस, तो ये थी कुछ ऐसे 15 प्लस plants जिनको आप डिवाइड करके फ्री के काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। और इन plants को अगर आपके पास काफ़ी सारे plants जो है हो जाते हैं तो इनको आप गिफ्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे प्लांट बनाकर आपको देंगे। तो ये बहुत ही low maintence plant है और मेरी एक छोटी सी नई EBOOK आई है तो उसको भी आप परचेज़ कर सकते हैं अगर आप हेल्प लेना चाहते हैं, plants के बारे में डीपली नॉलेज लेना चाहते हैं तो मेरी EBOOK को ज़रूर रीड करें और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो वहाँ पर आप जाकर बाय कर सकते हैं। होप सो गाइस आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। ओके गाइस, मिलते हैं अगले यूजफुल वीडियो के साथ।